Hello friends, welcome back to my YouTube channel plants and pets lover. Friends, winter में हमें अपने प्लांट की कैसे केयर करनी, ये देखिए मेरे इधर गुड़हल के प्लांट है। आज मैं इनमें fertilizer के रूप में क्या दूंगी आपके साथ शेयर करूंगी। फर्स्ट तो फ्रेंड्स आपको अपने प्लांट्स की गुड़ाई करते रहना है। आठ दिन में ज़रूर गुड़ाई कीजिए अपने प्लांट की, क्योंकि उससे मिट्टी में हमारे एरिएशन सिस्टम ठीक रहता है और धूप भी लगती है हमारी मिट्टी में, तो अगर मिट्टी में चींटी या कीड़े वगैरह हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। और इसमें पानी तभी देना है मिट्टी चेक करके, अगर मिट्टी सूखी है एक दो इंच तभी पानी दीजिए, क्योंकि winter में पानी कम ही सूखता है प्लांट में। तो अगर मिट्टी लगातार गीली रहेगी तो प्लांट्स में फंगस वगैरह भी लग सकती है और रूट्स फिर ख़राब होने लगती हैं। तो आज उसी के लिए हमें अपने प्लांट में क्या देना है, पहले हमें गुड़ाई करनी है। हमें अपने प्लांट की मिट्टी को आठ दिन में ज़रूर गुड़ाई करना है और उसके बाद ये देना है fertilizer. ये है एक बेस्ट fertilizer कह सकते हैं इसको, और ये है Neem Khali. Neem Khali हमारे प्लांट के लिए बहुत ही बेस्ट fertilizer है और इसका दूसरा जो मेन काम होता है, पौधों में फंगस और चींटियाँ नहीं लगने देता। तो ये आप ज़रूर मिलाइए और ये ऑर्गेनिक है पूरी तरह से। और इसको आप एक महीने में एक एक चम्मच अपने प्लांट में ज़रूर दीजिए। और जब आप पॉटिंग मिक्स बनाते हैं सॉइल, तो उसमें भी आप ज़रूर Neem Khali मिलाइए। क्या और ये हमारे प्लांट को बीमारियों से, एक नीमाटोड जो जड़ों में लग जाता है रोग, वो भी इससे नहीं होता है, इसलिए Neem Khali आप ज़रूर डालिए। अगर बाई चांस आपके पास Neem Khali नहीं है, आपको नहीं मिल रही है और आपके आसपास कोई नीम का पेड़ है, तो उसके पत्ते तोड़ करके आप सुखा करके भी अपने प्लांट में यूज़ कीजिए, वो भी यही वर्क करेगा और वो भी कीड़े वगैरह हमारे प्लांट में नहीं होने देते। तो पत्ते भी आप यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इसको आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। Neem Khali इजीली मिल जाती है, मैं तो नर्सरी से ही लाती हूँ फ्रेंड्स। और दूसरा आपको अपने प्लांट को चेक करना है, न्यू न्यू शूट्स जो आ रही हैं आपके प्लांट पे, उन पे मिलीबग वगैरह आप चेक करते रहिए, क्योंकि सर्दियों में बहुत जल्दी मिलीबग या एफिड्स वगैरह हमारे प्लांट पे लगता है। उसके लिए आप नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं और उससे ये बिल्कुल ही ख़त्म हो जाती हैं। तो फ्रेंड्स मैंने इसके बारे में भी video शेयर की की हुई है, आप देख सकते हैं कि मिलीबग या एफिड से कैसे अपने प्लांट को बचाना है। और फ्रेंड्स अब fertilizer की बात करेंगे। दूसरा fertilizer जो इन प्लांट्स में देना है, बहुत ही ज़रूरी fertilizer है, ये यूज़ की हुई चाय पत्ती है। चाय पत्ती बहुत ही अच्छा fertilizer है हर प्लांट के लिए और इजीली आपकी किचन में मिलने वाला है। आप चाय पत्ती धोकर, जो आप चाय पीते हैं फ्रेंड्स और जो पत्ती फेंक देते हैं उसको आप धो करके सुखाइए, वो हमारे प्लांट के लिए बहुत ही बेस्ट fertilizer है। फ्री का fertilizer हो जाता है फ्रेंड्स और पौधे की इससे ग्रोथ होगी, न्यू न्यू शूट्स बनेंगी। ये एनपीके का अच्छा सोर्स भी है।
तो इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तीनों चीज़ें हैं जो हमारे प्लांट को चाहिए, तो इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। इसको मैंने दूसरे तरीके से भी यूज़ किया है। इसको वॉश की हुई चाय पत्ती को आप डाल सकते हैं एक एक चम्मच हर प्लांट में। इसको तो आप पंद्रह बीस दिन में भी डाल सकते हैं। लेकिन और फ्रेंड्स, फ्रेश चाय पत्ती आप यूज़ करेंगे मंथ में एक बार। तो ये देखिए मैंने भिगो कर रखी हुई थी, ये मैंने अभी भिगो कर रखी थी फ्रेंड्स, इसको छः सात घंटे हो गए हैं। तो ये देखिए ये fertilizer बन के तैयार है। आप चाहें तो इसको ज़्यादा टाइम भी छोड़ सकते हैं। अब मैं इसको अपने प्लांट्स में कैसे यूज़ करूँगी फ्रेंड्स, इसको छान लेना है। अगर नहीं छान सकते तो फिर ऐसे ही ऊपर ऊपर से मैं इसको ऐसे ही निकालूंगी। आप भी ये कर सकते हैं, नहीं तो आप इसको छान सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इस डब्बे में ऊपर से निकाल ली है और जो नीचे चाय पत्ती बची है उसमें और पानी डाल करके मैं थोड़े टाइम के लिए और रखूँगी। और फिर इसको, क्योंकि ये यूज्ड चाय पत्ती नहीं है, ये फ्रेश है, तो इसमें अभी और मैं इसको दोबारा यूज़ कर सकती हूँ। तो ये देखिए इतना fertilizer निकला है, ये दो तीन प्लांट में आराम से डलेगा। तो इसमें मैं तीन चार गुना पानी मिला लूँगी और उसके बाद अपने प्लांट्स में इसको दे दूँगी। तो फ्रेंड्स, चाय पत्ती एक बहुत अच्छा fertilizer है और इसमें नाइट्रोजन है। हमारे पौधे का विकास होगा, पत्तियों का विकास होगा और न्यू न्यू पत्तियां बनेंगी, ग्रीन बनेंगी। तो इसका और इसमें एक टैनिन नाम का पदार्थ भी होता है, वो भी हमारे प्लांट्स में कीड़े वगैरह बीमारियां नहीं होने देता है। तो चाय पत्ती का fertilizer ज़रूर बनाकर दीजिए। ये दो fertilizer मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। ये winter में बहुत ही बेस्ट fertilizer हैं हमारे प्लांट्स के लिए। और neem khali तो आप हर प्लांट में यूज़ कीजिए और हमारे प्लांट में कुछ भी फंगस कीड़े नहीं होने देगी। और एक ऑर्गेनिक fertilizer है, दोनों ही ऑर्गेनिक fertilizer हैं, इनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बस हाँ, कोई भी fertilizer हो, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में फ्रेंड्स देंगे तो कोई भी चीज़ नुकसान तो देती ही है। तो फ्रेंड्स, इसलिए फ्रेंड्स जैसे भी बताया जाता है फ्रेंड्स, ऐसे ही fertilizer यूज़ करना चाहिए। और इसको आप गुड़हल, मोगरा, jade plant, money plant, rose plant, हर प्लांट में दे सकते हैं। चाय पत्ती हर प्लांट के लिए फ़ायदेमंद है। तो ये एक बेस्ट fertilizer है, इसको ज़रूर दीजिए बनाकर और इजीली मिलने वाला है, आपकी किचन में मौजूद है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इधर सब प्लांट्स में गुड़हल के में डाल दिया है। और ये देखिए ये मेरा हाइब्रिड गुड़हल है, इस पर बहुत ही सुंदर कलर है और फ्लावरिंग भी हो रही है, बड्स भी बनी हुई हैं। तो फ्रेंड्स ये fertilizer दीजिए और अपने प्लांट को न्यू न्यू शूट्स और न्यू न्यू ग्रोथ पे लाइए। तो फ्रेंड्स थैंक यू मेरी video देखने के लिए। अगर मेरी video अच्छी लगी है आपको तो Like और share ज़रूर कीजिए। Thank you friends.